हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपके अपने यूट्यूब फैमिली PROFIT STUDY में। तो घड़ी इशारा कर चुकी है पाँच बजे का और हमारा MOCK TEST का टाइम भी हो चुका है, जिसका नाम है टॉप ट्रेंडिंग MOCK TEST। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जो लोग चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड को शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए पहले क्वेश्चन से अपने आज की सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है कि मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? दस परसेंट, बीस परसेंट, पाँच परसेंट और अस्सी परसेंट। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको दस सेकंड का टाइम दिया जाता है। अगर आपको और ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोककर कमेंट बॉक्स में आंसर कमेंट कर सकते हैं और अपना वीडियो के एंड में अपना ओवरऑल स्कोर जरूर बताइएगा। सो आपका क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी अस्सी परसेंट। मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? आपकी अस्सी परसेंट होती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है कि मनुष्य का समान तापक्रम लगभग होता है। सारा देखिए फॉरेनहाइट में दिया और एक डिग्री सेल्सियस में दिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर टू का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए 98.6 फ़ारेनहाइट। डिग्री सेल्सियस में मत बोलिएगा, ये फॉरेनहाइट में दिया है कि अंठानवे पॉइंट छः फॉरेनहाइट। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। मानव शरीर में आहार भोजन मुख्यतः डैश में पाचन होता है, मतलब भोजन का पाचन कहाँ पे होता है? उदर में, छोटी आंत, बड़ी आंत या फिर यकृत में। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक और अपने फ्रेंड को शेयर जरूर करिएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, भोजन का पाचन कहाँ होता है? तो छोटी आंत में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है कि मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? पनीर, पालक, मछली और दूध। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी पालक। पालक से क्या मिलता है? तो हमें लोहा मिलता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका राइट आंसर है option C, C A S O four into half H two O. क्या है? C A S O four into half H two O. आप देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का हो गया, इसके साथ ही एकदम कॉमन आपका होता है जिप्सम का। जिप्सम में क्या चेंज होता है देख लीजिए, ये आपका हो गया C A S O four into two H two O, ये आपका हो गया जिप्सम का और ये हो गया आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस का। तो ध्यान रखिएगा इस बात को। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए कि भारत का पहला परमाणु रिएक्टर जिसे अप्सरा कहा जाता है वो कहाँ स्थित है? ट्रॉम्बे में, नांदेड़, भोपाल या फिर अहमदाबाद। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए ट्रॉम्बे में भारत का पहला परमाणु रिएक्टर अप्सरा स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि होम्योपैथी चिकित्सा के जनक कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट है, Hahnemann, Joseph Lister, James Harrison या ह्यूगो डी ब्रीज। तो क्वेश्चन नंबर आपका सही सेवन का सही जवाब है ऑप्शन ए हैनीमैन। चलिए क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने कि प्रोटॉन किस प्रकार का कण है, मतलब प्रोटॉन पर कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव, नेगेटिव, न्यूट्रल या इनमें से कोई नहीं।
तो आपका प्रोटॉन पर होता है प्लस चार्ज, मतलब पॉजिटिव, धन आवेशयुक्त। तो क्वेश्चन नंबर एट का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रोटॉन पे कौन सा चार्ज होता है? प्लस, प्रोटॉन पे हो गया प्लस और इलेक्ट्रॉन पर हो गया आपका माइनस। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, नाइन क्या बोल रहा है, जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? विटामिन बी, विटामिन सी, दोनों या इनमें से कोई नहीं, जल में जो घुल जाता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, दोनों, विटामिन बी भी है और विटामिन सी भी, दोनों जल में घुलनशील विटामिन है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं टेन, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी, रतौंधी, बेरी बेरी या फिर एनीमिया। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी कि विटामिन ए की कमी से आपका रतौंधी रोग होता है। किससे? विटामिन ए की कमी से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बायो का, वेरी इंपॉर्टेंट। मस्तिष्कांत, अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क और मध्य मस्तिष्क, सबसे बड़ा भाग पूछ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी, प्रमस्तिष्क। मनुष्य के मस्तिष्क का टोटल तीन भाग होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए आप, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके सामने है कि शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका तंत्र, यकृत जिसे लीवर बोला जाता है, गुर्दा जिसे किडनी बोला जाता है और फिर हृदय। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए, तंत्रिका तंत्र। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है लीवर, थायराइड, पिट्यूटरी या फिर लार ग्रंथि। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए, लीवर। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए कि बिना बुझा चूना का रासायनिक सूत्र क्या है? C O C O three, N S four C L, D two O या फिर सी ओ जिसे कैल्शियम ऑक्साइड बोला जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका राइट आंसर है option D, calcium oxide. Question number fifteen देखिए कि पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह कौन सा है? चंद्रमा, बुध, बृहस्पति या फिर मंगल। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए, चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए सिक्सटीन आपके सामने कि अंतरिक्ष में तारामंडलों की कुल संख्या कितनी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, इसे आप लोग नोट करके लिख सकते हैं या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। वीवीआई क्वेश्चन है ये कि अंतरिक्ष में तारामंडलों की कुल संख्या कितनी है? 89, 74, 60 या फिर 55। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए 89। इसे आप लोग याद रखिएगा कि अंतरिक्ष में तारामंडल की कुल संख्या कितनी है? 89। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है खोपड़ी में, टांग में, भुजा में या फिर मुंह में। क्वेश्चन नंबर 17 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, टांग में। ये टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो हमारे ये टांग में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए कि वह अंग जो मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है वो कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट बायो का है, पित्ताशय, यकृत, गुर्दा या फिर ग्रास नली। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नंबर 19 देखिए कि अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है जब वस्तु को हम कहाँ पर रखते हैं? अनंत पर, फोकस पर, ध्रुव पर या फोकस और ध्रुव के बीच। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी। कहाँ पे हम लोग वस्तु को रखते हैं? फोकस और ध्रुव के बीच रखते हैं, तो हमारा वस्तु कैसा बनेगा? प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक और सीधा बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 20 नंबर, रक्त का दाब किस यंत्र से मापा जाता है? आई थिंक इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग सभी को पता होगा, पायरोमीटर, स्मेनोमीटर, गैल्वेनोमीटर या एनिमोमीटर। तो क्वेश्चन नंबर 20 का आपका राइट आंसर है option B sphygmomanometer. Question number 21 देखिए, सोलर सिस्टम की खोज किसने की थी? कॉपरनिकस, केपलर, आर्यभट्ट या फिर न्यूटन। तो क्वेश्चन नंबर 21 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए कॉपरनिकस द्वारा सोलर सिस्टम की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? ये ट्रिगर वेरी इंपॉर्टेंट है कि यही पूछा जा रहा है आपसे कि नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन या फिर प्रोटॉन। तो क्वेश्चन नंबर 22 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी न्यूट्रॉन। ट्रिगर क्या है? तो वो आपका न्यूट्रॉन है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए कि भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ पर स्थित है? भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन देखिए, पूना, गोवा, जयपुर या फिर नासिक। तो 23 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी गोवा में। भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र गोवा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? रोनाल्ड रॉस, इवानोस्की, रियान विस्किट या फिर ए जी टॉसले। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए रोनाल्ड रॉस द्वारा मलेरिया के कीटाणु की खोज की गई थी। 25 नंबर देखिए, मार्स गैस किसे कहा जाता है? मीथेन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन। तो क्वेश्चन नंबर 25 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए मीथेन। मीथेन को मार्स गैस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? क्लोरीन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या फिर ऑक्सीजन। सूक्ष्म तत्व। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी हाइड्रोजन को सूक्ष्म तत्व कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए 27 देखिए, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? ट्रॉम्बे, अप्सरा, अग्नि या फिर नाग। तो क्वेश्चन नंबर 27 का राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी अप्सरा। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर अप्सरा के नाम से जाना जाता है। 28 देखिए, अधिकतम तन्यता वाली धातु कौन सी है? एल्युमिनियम, मृदु इस्पात, सोना या फिर जस्ता। तो क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर है सोना, जो अधिकतम तन्य वाली धातु है। 29 देखिए, राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद की स्थापना कब हुई थी? 13 अप्रैल 2000 में, 15 अक्टूबर 1990 में, 29 नवंबर 1990 में या फिर 18 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे में।
तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी 15 अक्टूबर 1990 में। लास्ट क्वेश्चन देखिए, हेनरी इकाई है विद्युत धारिता की, चुंबकीय क्षेत्र की, प्रेरकत्व की या फिर प्रतिरोध का। ये आपका इस सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और अपने फ्रेंड को जरूर शेयर करिएगा और अपना ओवरऑल स्कोर जरूर बताइएगा कि आप लोगों ने कितने क्वेश्चन का सही जवाब दिया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी प्रेतत्व का। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।